हेलो हाय नमस्कार दोस्तों, मैं दीपेंद्र सिंह आप सबका स्वागत और अभिनंदन करता हूं। जी हाँ दोस्तों, अभी एक लेटेस्ट न्यूज़ मैं आपको बताने वाला हूं। केरला में एक चौदह वर्ष के बच्चे की मौत हो गई एक वायरस से। और उस वायरस के बारे में मैं आपको बताने से पहले एक चीज़ बता दूंगा कि ये वायरस वाइल्ड में जंगली रूप से बहुत तेज़ी से फैलता है और पचहत्तर प्रतिशत तक इसमें मोर्टेलिटी रेट है। मतलब एक तरीके से सौ आदमियों को अगर हुआ तो पच्चीस को ही बचाया जा सकता है, पचहत्तर की डेथ हो जाती है। जी हाँ दोस्तों, ये आज कोई नया वायरस नहीं है। ये वायरस मैं बता रहा हूँ आपको दोस्तों किसके बारे में, तो नीपा वायरस के बारे में। मैंने क्लास में भी आपको कई बार दोस्तों इस वायरस के बारे में पढ़ाया है कि नीपा वायरस एक्चुअल में क्या है और ये कैसे फैलता है, इसके लक्षण क्या हो सकते हैं, इसके रोकथाम संबंधित कुछ उपचार मैं आपको बताऊंगा। केरला इस समय High Alert पे है नीपा वायरस को लेकर, ठीक है। तो इस समय अगर आप वहाँ पर हैं, केरला में हैं और केरला से आप ये वीडियो देख रहे हैं, तो आप लोगों को छूने से बचें। संक्रमित व्यक्ति जो चौदह साल के बच्चे के परिजन थे वो नेगेटिव पाए गए, हालांकि उनका टेस्ट हुआ तो वो नेगेटिव पाए गए, कोई समस्या की बात नहीं। लेकिन आप फेस मास्क लगा के चलें, लोगों को छूने से बचें, सैनिटाइज़र का प्रयोग करें और बार बार अपने हाथ को धुलते रहें। तो नीपा वायरस एक्चुअल में इसकी हिस्ट्री बता दूं तो ये नाइनटीन नाइंटी नाइन का वायरस है। <clears throat> सबसे पहला केस इसका जो दोस्तों देखा गया वो उन्नीस सौ निन्यानवे में देखा गया था। और कहाँ पे देखा गया था, तो मलेशिया में देखा गया था। हालांकि मलेशिया से लेकर इसने सिंगापुर तक लोगों को बहुत ही ज़्यादा परेशान किया। मलेशिया, सिंगापुर, उसके बाद दो हज़ार एक के आसपास ये बांग्लादेश में देखा गया, फिर भारत में देखा गया। भारत में बहुत सारे केसेस साउथ में इसके रिपोर्ट हुए और बहुत सारे लोगों की मौत भी हुई। तो नीपा वायरस एक्चुअल में सबसे पहले रिपोर्ट हुआ कब, नाइनटीन नाइंटी नाइन में मलेशिया में। देखिए इसके रिजर्वायर कौन है। रिजर्वायर का मतलब है कि आखिर पाया किसमें जाता है। तो देखिए मनुष्य को सुअर के आसपास नहीं होना चाहिए, पिग के आसपास नहीं होना चाहिए। क्यों नहीं होना चाहिए? क्योंकि नेचुरली बहुत सारे वायरस उसके अंदर पाए जाते हैं सुअर के अंदर। कुछ लोग सुअर का मीट भी खाते हैं। तो कहने का मतलब है कि पोर्क से आपको दूर रहना चाहिए, पिग से आपको दूर रहना चाहिए, क्योंकि ये वायरस जो है ये दो चीज़ों के अंदर खासकर पाया जाता है, एक तो पिग के अंदर और दूसरा चमगादड़ के अंदर। तो मेरे भाई सुअर और चमगादड़ से आपको दूर रहना है। कैसे दूर रहना है ये मैं आपको बता दूं। पिग के स्राव से, इनके यूरिनेशन से, इनके वेस्ट मटेरियल से, इनके मीट से, इनके ब्लड से वायरस फैल सकता है, आपके अंदर जा सकता है और आपके अंदर सीधे जाकर ये दोस्तों रेस्पिरेटरी सिस्टम और ब्रेन में अटैक करता है और इंसेफेलाइटिस जैसे लक्षण को पैदा करता है। तो पहली बात तो लोकल में आप अगर आप हैं, आपके आसपास सुअर है तो सुअर से बचे, सुअर को अपने आसपास ना रखें। दूसरी बात चमगादड़, चमगादड़ के कैसे, चमगादड़ से दोस्तों ये रोग कैसे फैलता है? तो चमगादड़ किसी, मान लीजिए आप किसी जंगल में गए, आप जंगल में गए, आपने फल देखा बहुत अच्छा लग रहा है, थोड़ा फल जूठा था लेकिन आपने खा लिया। हो सकता है कि उस चमगादड़ ने उस फल को बाइट किया हो और वो वायरस से संक्रमित वो फल वहाँ पर हो। तो पहली बात तो जब भी जंगल में जाएं, फॉरेस्ट में जाएं, पहाड़ पे जाएं, जूठा फल खाने से बचें। इसके अलावा फल को अच्छी तरह से बिना धुले ना खाएं, क्योंकि हो सकता है कि चमगादड़ ने यूरिनेशन किया हो, उसका वेस्ट मटेरियल उस फल पर रखा हो, उससे भी ये वायरस एक तरीके से फैल सकते हैं। तो कभी भी जंगल में जाते हुए फल को तोड़कर ऐसे ना खाएं, मतलब एक तरीके से ओरली रॉ तरीके से ना खाएं, उसको अच्छे से धुलें, भाग को निकालें और यदि आपको जूठा लग रहा है तो उसको हटा दें, उसके बाद ही उसको आप खाएं, ठीक है। तो सुअर और चमगादड़ के अंदर ये नेचुरली रूप से पाया जाता है, इसकी लाइफ साइकिल में ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। इसके जीवन चक्र में सुअर और चमगादड़ बहुत इंपॉर्टेंट है, तो मेनली ये वायरस सुअर और चमगादड़ से ही फैल रहा है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं ये प्रभाव कहाँ डालता है। तो दोस्तों ये प्रभाव डाल रहा है खासकर लंग्स और ब्रेन पर। मतलब एक तरीके से लंग्स का मतलब हो गया रेस्पिरेटरी सिस्टम या श्वसन तंत्र पर। लक्षण जो है वो एक छोटे लेवल से लेकर बहुत बड़े लेवल तक हो सकते हैं, जैसे कि सांस लेने में आपको प्रॉब्लम, थोड़ी बुखार, गले में खराश, ये लक्षण शुरुआती हैं, ये देखे जा रहे हैं। इसके अलावा ब्रेन पर जो अटैक कर रहा है ना, मस्तिष्क में जाने पर चीज़ें वैसे भी क्या हो जाती हैं, थोड़ी खतरनाक हो जाती हैं। ब्रेन में एक्चुअल में ये इंसेफेलाइटिस जैसे लक्षण पैदा कर रहा है। ब्रेन में क्या कर रहा है, इंसेफेलाइटिस जैसे लक्षण को पैदा कर रहा है। इंसेफेलाइटिस का मतलब क्या, आइटिस कहीं पे भी अंतिम में आ जाता है, इसका मतलब हमेशा होता है जलन, तो मस्तिष्क में जलन पैदा कर रहा है, मस्तिष्क की साइज को बढ़ा दे रहा है, मस्तिष्क में स्वेलिंग हो जा रहा है, सूजन आ जा रहा है, ये सारे लक्षण देखे जा रहे हैं नीपा में। तो कहने का मतलब दोस्तों सीधा सा है, साउथ के कुछ स्टेट जो है वो High Alert पे है नीपा वायरस की वजह से, लंग्स और ब्रेन को अटैक करता है। और आपको पता है कि ब्रेन में रीजनरेशन क्या है, जीरो है, तो इंसेफेलाइटिस जैसे लक्षण यदि आए तो आप समस्या से ग्रसित हो सकते हैं। आपको तेज बुखार हो सकती है, आपके सर में दर्द हो सकता है, आपको कन्वल्जन हो सकता है, वॉमिटिंग शुरू हो सकती है, आंखों से दिखाई ना देना, ये सारे लक्षण आपको शुरू हो सकते हैं, ठीक है। तो नीपा वायरस से बचें, खासकर साउथ में यदि आप जा रहे हैं या अपने कोई ट्रिप प्लान कर रहे हैं तो नीपा वायरस से बचें। नीपा वायरस से बचने के लिए आप फेस मास्क का प्रयोग करें, कुछ भी बाहर का उपयोग न करें, बार बार हाथ धुलते रहें, बाहर की चीज़ों को ना खाएं और थोड़ा सा एहतियात बरतें। चीज़ें हैं टल जाएंगी, ख़त्म हो जाएंगी। तो कहने का मतलब दोस्तों सीधा सा है कि नीपा वायरस आज का वायरस नहीं है, ये बहुत ही खतरनाक है। हॉलीवुड में इसके ऊपर एक मूवी भी बनी थी, कंटेजियन, आप मूवी देखिएगा, M E V M E V one Contagion करके एक मूवी आई थी। तो नीपा वायरस के लिए ही वो मूवी बनी थी और ये वाइल्ड में बहुत ज़्यादा खतरनाक है। पचहत्तर प्रतिशत तक की मोर्टेलिटी रेट है, मतलब सौ में पचहत्तर आदमी मरते हैं, पच्चीस आदमी बचते हैं। तो कहने का मतलब है थोड़ा सीरियस लेना है और सीरियस लेने के साथ साथ आपको प्रिकॉशंस को फॉलो करना है। नमस्कार दोस्तों, धन्यवाद, मिलते हैं ऐसी ही नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद।